Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कल Tuesday के दिन मार्केट किस प्रकार से काम कर सकता है, Nifty bank Nifty दोनों के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या होने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना है, स्किप आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है। साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं सबसे पहले चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है Nifty का डेली चार्ट, और इसके अंदर आप देखोगे तो मैंने वीकली एनालिसिस का वीडियो के अंदर आपको डिस्कस करके बताया था कि इसके अंदर यहाँ पे आप देखोगे, ठीक है, ये जो यहाँ पे असेंडिंग ब्रॉडनिंग चार्ट पैटर्न बना हुआ है, यहाँ पे आप देखोगे कि ये यहाँ पे एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न है जिसको पियर्सिंग लाइन कैंडलस्टिक पैटर्न बोला जाता है, वो यहाँ पे ट्रेंड लाइन के पास में बनी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीजें थी, और साथ में प्रीवियस के अंदर ये वाले जो यहाँ पे एरिया है, ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे पहले यहाँ पे सपोर्ट लिया था, यहाँ पे सपोर्ट लिया था, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया था। तो ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन का भी सपोर्ट था, ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था, कैंडलस्टिक पैटर्न थी, तीन चीजें बोल रही थी अपसाइड में जाने के लिए। और मैंने आपको यहां से ही बोल दिया था कि ये अपसाइड में जाएगा और अपसाइड में गया, और यहाँ पे ये एक दो दिन रुका है, आज फिर से अपसाइड में ब्रेकआउट देने की कोशिश कर चुका है। हाँ, मैंने यहाँ पे आपको कंडीशंस एक और बताई थी कि ये यहाँ पे ये प्रीवियस के अंदर जो रेड एंड ग्रीन कैंडल का कॉम्बिनेशन है वो रेजिस्टेंस के पास में यहाँ पे एक डार्क क्लाउड कवर पैटर्न था, और ये अगर इसका लो ब्रेक होता तो एक्टिवेट होता और फिर ये वापस से इस वाली ट्रेंड लाइन की तरफ वापस आता, लेकिन यहाँ पे ये एक्टिवेट नहीं हुआ है और पहले ये अपसाइड में चला गया है, तो यहां से ये अपसाइड ज्यादा दिखाने की कोशिश करेगा। मैंने आपको बोला भी था कि 99% चांसेस हैं कि मार्केट अपसाइड में जाए और 1% चांसेस हैं कि डाउन साइड में आए, और वो 1% कब होते हैं जब कुछ यहाँ पे ग्लोबली मार्केट के अंदर कोई इवेंट क्रिएट होता नया वाला, ठीक है। तो लेकिन अब आप देखोगे कि मार्केट के अंदर ये जो स्विंग था इसको यहाँ पे एक दिन रुकने के बाद में ब्रेकआउट दे चुका है, और अब जो हमारे टारगेट होने वाले हैं ये लाइफ टाइम हाई की तरफ जाने वाला है मार्केट, ठीक है। और यहां से फिर बाद में हम डिसाइड करेंगे कि ये वाली जो ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ, या फिर पहले पहले तो आपको पता ही है कि ये वाली ट्रेंड लाइन ही आएगी, तो ये वाली ट्रेंड लाइन के भी हमारे टारगेट होंगे, तो ये हम देखेंगे बाद में। लेकिन अभी हम बात करें तो मार्केट एकदम स्ट्रांग है, और आपको एक चीज मैं बोलना चाहूंगा कि वेडनेसडे को मार्केट के अंदर यहाँ पे क्लोजिंग है, ठीक है, हॉलिडे है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि मार्केट क्लोज है और bank nifty के अंदर आप देखोगे कि बहुत सारे लोगों ने शॉर्ट करके गया था, तो शॉर्ट जो कवरिंग है वो होने वाली है। तो इस चक्कर के अंदर मार्केट है वो एकदम से अपसाइड खींच सकता है, ये चीज आपको ध्यान देनी है। मार्केट फिर से कल यहाँ पे तेजी दिखाएगा अच्छी वाली, तो हो सकता है कि वो तेजी आपको यहाँ पे अंडर एस्टिमेट नहीं करना है। आप सोचो कि ये तेजी क्यों हो रही है, लेकिन वो हो सकती है बड़ी तेजी। चार्ट भी आपका यही बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे 15 मिनट के ऊपर चल के देख लेते हैं कि 15 मिनट पे चार्ट है वो क्या बोल रहा है और कल के जो लेवल है वो हमारे क्या रहने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डाउन साइड के अंदर ये जो लेवल है नीचे के अंदर, यहाँ पे मैं आपको लिख के भी बताऊंगा, और अप साइड के अंदर ये वाले जो लेवल है ये आपको ध्यान में रखने हैं। मैं आपको लिख के बता देता हूं। यहाँ पे मार्केट के अंदर आप देखोगे कि थोड़ा सा गैप अप ओपनिंग हुआ था, मार्केट ऊपर गया, रेजिस्टेंस फेस किया और नीचे से आकर के पूरा गैप फिल करके यहाँ से आप देखोगे कि बुलिश हरामी कैंडलस्टिक बनी थी ये वाली। अगर मैं इसको यहाँ पे फिर से क्लियर करके बताऊं तो ये जो दोनों कैंडलस्टिक हैं ये बुलिश हरामी कैंडलस्टिक है, सपोर्ट के पास में है और इसका एक्टिवेशन यहाँ पे निकला है, तो यहाँ पे काफी तेजी से अपसाइड में हुआ है, ठीक है। अब आप देखोगे कि मार्केट ने यहाँ पे एक ये वाला जो स्विंग टॉप था इसको ब्रेकआउट करके निकाल दिया है। अब आपके सामने दो चीजें हैं, ठीक है। एक तो यहाँ पे जब ब्रेकआउट हुआ है उससे पहले एक ये रेंज बना करके गया है, तो मार्केट हो सकता है कि वापस ये वाला जो कैंडल का लो है उसको ब्रेक डाउन करके यहाँ पे इस वाले लो के पास में सपोर्ट ले लें। तो अगर मार्केट आपके सामने ये तीन चीजें ध्यान रखनी है, ऊपर का जो लेवल है वो आपको ध्यान रखना है 22,660 का, ठीक है। बीच में ये वाला जो लेवल है वो है 22,625 का, ठीक है, ये वाला, और नीचे के अंदर 22,590 का। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। हो सकता है कि इस रेंज के अंदर मार्केट काम करे और इस रेंज के बाद में जैसे ही निकलेगा अपसाइड में तो तेजी होगी, और अगर डाउन साइड में आता है तो नीचे के अंदर ये वाले जो सपोर्ट एरिया है वो सपोर्ट देने वाला है। पहला सपोर्ट एरिया ये हो गया, और इसके बाद भी जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है जो कल पूरे दिन के लिए काम में आएंगे, तो मैं यहाँ पे आपको लिख के बता देता हूं ताकि जो वीडियो है वो ज्यादा लंबा ना बने, ठीक है। तो यहाँ पे Nifty के सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल है वो आपके सामने है, इनको आप कल पूरे दिन के लिए यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने जो लेवल है वो ये आपको ध्यान रखना है 22,660 का, ऊपर में ब्रेकआउट होगा तो 22,700, 22,725, 22,775, 22,825 और 22,915 का जो लेवल है वो होगा। और नीचे के अंदर 22,625 को जो कि यहाँ पे है, इस वाले लेवल को अगर ब्रेकडाउन देता है तो नीचे में 22,590, 550 और बाईस हज़ार पाँच सौ बीस, पाँच सौ बीस के लेवल हैं, और नीचे के अंदर 22,475 से 450 की जो जोन है वो भी आ सकती है। तो ये लेवल हो गए हमारे Nifty के, ठीक है। मैंने आपको बताया है कि ये वाले जो जोन है इसके अंदर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेशन कर सकता है और ब्रेकआउट देगा तब हम, या फिर ब्रेकडाउन देगा तब हम एंट्री लेंगे। हो सकता है कि गैप अप या फिर गैप डाउन भी ओपनिंग दे दे। अब गैप डाउन ओपनिंग यहाँ पे भी दे सकता है, इसके नीचे भी दे सकता है। तो जैसे ही नीचे देगा तो ये वाला जो एरिया है वो रेजिस्टेंस के जैसे काम करेगा। यहाँ पे फिर से कोई नेगेटिव कैंडलस्टिक बनती है तो ये वापस इस वाली जोन में आने के बाद ये वापस यहाँ से सपोर्ट लेकर के अपसाइड जा सकता है। तो ये भी कंडीशंस हो सकती हैं। गैप अप ओपनिंग देने के बाद में हो सकता है कि गैप को फिल करने के बाद में यहाँ पे सपोर्ट लेकर के फिर से चला जाए, जैसा कि यहाँ पे आप देखोगे गैप अप ओपनिंग हुई, नीचे आया और फिर से यहाँ से निकल चुका। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है, प्राइस एक्शंस क्या कर रहे हैं, ठीक है। और साथ में ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि फर्स्ट 15 मिनट के अंदर कभी भी आपको ट्रेड नहीं लेना है। तो ये चीजों का ध्यान रखना है, तब आपका प्रॉफिट होगा। अदरवाइज आप यहाँ पे यूँ ही अंधेरे के अंदर तीर चलाओगे तो आपका काम नहीं होने वाला। तो अब हम bank nifty की बात कर लेते हैं। bank nifty के अंदर भी आप देखोगे तो यहाँ पे जैसा मैंने बोला था कि जो बड़ा वाला हमारा चैनल है, ठीक है, बुलिश चैनल, उसके इंटरनल के अंदर यहाँ पे एक, यहाँ पे आप देखोगे कि एक बुलिश चैनल बना हुआ है और इस बुलिश चैनल के अंदर आप देखोगे यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से ये इसको फॉलो कर रहा था। यहाँ पे मैंने बाइंग के लिए बोला, यहाँ पे सेलिंग के लिए, और फिर से यहाँ पे आप देखोगे मैंने स्ट्रॉन्ग तरीके से आपको बोला है कि यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन है, ट्रेंड लाइन है और कैंडल स्टिक पैटर्न आप देखोगे तो यहाँ पे ये भी कैंडल स्टिक पैटर्न है, वो पियर्सिंग लाइन कैंडल स्टिक पैटर्न है। तीन चीजें यहाँ पे सपोर्ट के लिए बोल रहा था। यहाँ से मार्केट अपसाइड में गया है। यहाँ पे मैंने आपको बोला है कि प्रीवियस स्विंग है ये वाला, तो इस वाले स्विंग के पास में हो सकता है कि यहाँ से ये जो यहाँ पे रेड और ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन है, ये डार्क क्लाउड कवर है, इसके नीचे आता तो वापस से ट्रेंड लाइन की तरफ आ सकता था। लेकिन मार्केट के अंदर आप देखोगे कि यहाँ पे ओपनिंग देने के बाद में पूरा चला गया और अप साइड के अंदर ये वाली जो ट्रेंड लाइन है ये ये फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखोगे कि पहले भी ट्रेंड लाइन के थोड़ा ऊपर गया था, फिर यहाँ पे पहले भी ऊपर गया था, तो ये ऊपर चला जाना कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। हो सकता है कि यहाँ पे ये इस वाले ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा हो और हो सकता है कि इसी को फॉलो कर रहा हो, लेकिन अब अगर वापस से इस वाले ट्रेंड लाइन के अंदर आ जाता है तो वापस से मैंने बोला था कि ये वाला जो चैनल है इसको ये इस तरीके से करता हुआ अपसाइड में जा सकता है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। लेकिन अब bank nifty है उसके अंदर जो 50K का यहाँ पे लेवल है वो बहुत पास में है, तो हो सकता है कि एक बार जो इन्वेस्टर्स हैं या ट्रेडर हैं वो इसको 50K तक खींच दें, ठीक है। तो अगर ये खींचते हैं तो अपर साइड की जो ट्रेंड लाइन है ये वाली हमारा उधर की साइड में रेजिस्टेंस होने वाला है। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग चार्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है चार्ट के अंदर, और तेजी इसके अंदर हो सकती है अच्छी खासी वाली। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। 15 मिनट के चार्ट के ऊपर इसके भी लेवल है वो मैं आपको बता देता हूँ, और यहाँ पे लेवल है वो लिखे हुए भी आपको सामने लगा देता हूँ, ठीक है। तो आपको सम, समझ में अच्छे से आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे जो लेवल हैं कल के लिए वो ये हैं, तो इनको आप यूज कर सकते हो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको एक एक जो लेवल है उनको यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर भी कर देता हूँ।
तो देखो यहाँ पे आप दे, देखोगे कि ब्रेकआउट वाला हमारा ये वाला लेवल था, उसको ब्रेकआउट देकर के ऊपर में गया है। यहाँ पे आप देखोगे कि आरएसआई है वो डाइवर्जेंस पे आ गया है, यहाँ पे प्राइस अपसाइड में है, आरएसआई डाउन साइड में है, तो हो सकता है कि यहाँ से नीचे आ जाए, ठीक है, एक बार नीचे आ जाए और फिर से ये आरएसआई को सीधा करने के बाद में अपसाइड में निकले, तो ये चीज कर सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये यहाँ पे, सॉरी मैंने फिर से थोड़ा सा गलत कर दिया है, ये लास्ट 15 मिनट की कैंडल है, उसको आपको ध्यान रखना है। इसके अपसाइड के अंदर ये वाला जो लेवल है, ठीक है, ऊपर के अंदर लेवल है 49,475 का लेवल है और नीचे के अंदर ये वाला जो लेवल है वो लेवल है हमारा 49,350 का। ये लेवल आपको ध्यान में रखने हैं। इस लेवल के बीच में काम करे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसके ब्रेकआउट देने पे अपसाइड बनेगी और ब्रेकडाउन देने पे ये डाउन साइड में आएगा। और डाउन साइड में अगर ये 49,350 को ब्रेक करता है तो सीधा ये वाले जो स्विंग है यहाँ पे 49,250 का लेवल है वो हमारा सपोर्ट एरिया बनेगा। इसके बाद में ये वाला जो एरिया है 49,115 का जो लेवल है वो यहाँ पे सपोर्ट के जैसे काम करेगा और इसके नीचे ये आता है, ये वाले जो स्विंग एरिया है 48,950 और इसके नीचे आता है तो सीधे इधर के साइड में, और ये वाले जो एरिया है, ठीक है, इधर के साइड में मार्केट है वो आने वाला है। ये सभी लेवल मैंने आपको लिख दिए हैं। ऊपर के अंदर हम बात करते हैं तो 49,475 को ब्रेकडाउन देता है तो एक काफी अच्छा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है 49,550 से लेकर के 49,625 का। इसके ऊपर जाए जाने के बाद में सस्टेन करता है तो यहाँ पे फिर बहुत अच्छी तेजी आपको देखने को मिलेगी और उसमें 49,725, 49,850, 49,975 से लेकर के 50 के का जो लेवल है वो अचीव कर सकता है कल ही मार्केट। तो ये लेवल आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल होते हैं, ऐसे ही लेवल नहीं निकाले जाते हैं, काफी मेहनत करके ये लेवल निकाले जाते हैं। हमारी स्टडी है उसके अकॉर्डिंग ये निकाले जाते हैं, हवा के अंदर कोई भी लेवल नहीं होता है। तो ये सभी लेवल को आपको ध्यान में रखना है और साथ में ये चीज ध्यान रखनी है कि कल यहाँ पे Tuesday है, ठीक है, Tuesday है कल, और वेडनेसडे को क्या होती है मार्केट के अंदर bank nifty की वीकली एक्सपायरी, लेकिन यहाँ पे वेडनेसडे को मार्केट है वो क्लोज है, ठीक है, तो यहाँ पे Tuesday के दिन ही bank nifty की क्या होने वाली है वीकली एक्सपायरी, तो कल ही यानी bank nifty की वीकली एक्सपायरी भी होने वाली है, तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना है। एक बार डायरेक्शन डिसाइड होने देनी है। जो यहाँ पे 49,500 का जो लेवल है वो काफी इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है, तो उसको भी आपको ध्यान रखना है। काफी तेजी से मार्केट अपसाइड में गया है और यहाँ पे मार्केट के अंदर बहुत ज्यादा शॉर्ट्स बने हुए थे तो शॉर्ट कवरिंग भी हो रही है और कल भी वो शॉर्ट कवरिंग कंटिन्यू रह सकती है, क्योंकि मार्केट आप देखोगे कि 49,000 के ऊपर अच्छे तरीके से टिका है, ठीक है, 49,000 के ऊपर अच्छे तरीके से टिका है, तो ये वाले जो लोग हैं वो फंस चुके हैं अच्छे तरीके से। और इसके बाद में आप देखोगे कि 49,500 के बहुत करीब है, तो अगर इसके ऊपर अच्छे से निकल गया और 49,000 जो 625 का लेवल मैंने आपको बोला है उसके ऊपर सस्टेन कर गया तो ये वाले जो लेवल हैं वो भी कट जाएंगे और इनके जो सोर्स हैं वो भी यहाँ पे उनको कवर करने पड़ेंगे, तो तेजी बहुत अच्छी तरीके से हो सकती है। और हाँ, जरूरी नहीं है कि तेजी हो, अगर ये यहाँ पे मार्केट रेंज में रहा तो ये इन लेवल्स के अंदर जो फंसे हुए हैं उनको निकलवाने के लिए थोड़ा नीचे भी आ सकता है। तो हर एक चीज आपको ध्यान में रखनी है। आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.